तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं, चैप्टर नंबर 24, नाम है gam e Arshad। gam e Arshad नाम का ये जो चैप्टर है ये एक qatah tarikh है। qatah tarikh kise kahte hai मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। यहाँ पर qatah tarikh नज़्म की तरह ही लिखा जाता है, जिस तरह शेर व शायरी लिखा जाता है ना, बिल्कुल उसी तरह qatah tarikh भी लिखा जाता है। लेकिन qatah tarikh में तारीख़ी वाक़ात को बयान किया जाता है, यानी कि वैसी घटना जो बहुत पहले रियल में घटित हो चुकी हो, उस तरह की घटना को शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर बयान कर देना ही क्या कहलाता है, तो qatah tarikh कहलाता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि qatah tarikh kise kahte hai. gam e Arshad, ये जो qatah tarikh है, मतलब कि इस ये ऐसी घटना है जो रियल में बहुत पहले घटित हो चुकी हो। इस चैप्टर के जो राइटर हैं, यानी कि इस qatah tarikh के आप बोल सकते हैं शायर, वो है Ata Kakvi। क्या है? Ata Kakvi। Ata Kakvi नहीं, Ata Kakvi, Ata Kakvi, ठीक है ना। तो इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ हो गए Ata Kakvi, और Ata Kakvi के बेटे रहते हैं अरशद, अरशद काकवी। तो अरशद काकवी अभी जवान ही रहते हैं, 34 साल की उम्र रहती है, तभी उनके बेटे यानी कि अरशद काकवी का इंतकाल हो जाता है, मौत हो जाती है। तो इसीलिए Ata Kakvi क्योंकि एक शायर रहते हैं तो अपने बेटे की मौत की घटना को देखते हैं और गम का इजहार करते हुए उस मौत की, मतलब अपने बेटे अरशद जो कि 34 साल की उम्र में मौत हो गई रहती है, तो अपने बेटे की मौत की घटना को शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर बयान कर देते हैं और उसी का टाइटल रख देते हैं gam e Arshad। यानी कि gam e Arshad क्या है, इस इस ये एक qatah tarikh है और इसमें किस चीज़ को बयान किया गया है, तो Ata Kakvi अपने बेटे अरशद की मौत का गम का इजहार किए हैं और घटना बताए हैं, ये जो कि एक सच्ची घटना है। Ata Kakvi के बेटे का इंतकाल सच में हुआ था, यानी कि सच्ची घटना है ये। तो I hope आप लोगों को qatah tarikh भी समझ में आ गया होगा और इस चैप्टर में क्या बताया गया है ये भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यानी कि आज के इस आज के इस वीडियो में हम लोग पूरा इमोशनल होने वाले हैं, मतलब अभी हम लोग इमोशनल नहीं होंगे, अभी मैं आप लोगों को ये qatah tarikh पढ़कर उसका अर्थ नहीं बताऊंगी। सबसे पहले हम लोग Ata Kakvi के बारे में पढ़ेंगे और लास्ट में जाकर इस qatah tarikh को पढ़ते हुए हम लोग इमोशनल हो जाएंगे। लेकिन सबसे पहले Ata Kakvi के बारे में पढ़िए। Ata Kakvi का पूरा नाम सैयद शाह अताउर रहमान है। देखिए, इनका रियल नेम Ata Kakvi नहीं है, ये तो मशहूर हुए हैं शेर व शायरी की दुनिया में Ata Kakvi के नाम से मशहूर हुए, लेकिन इनका पूरा नाम, रियल नेम जो है ना, वो है सैयद शाह अताउर रहमान। और इनकी पैदाइश हुई थी 17 सितंबर 1904 ईस्वी को मर्दुम खेज़ एक गांव था जिसका नाम था काको। तो काको नाम के गांव में इनकी पैदाइश हुई थी और इनका नाम क्या था, सैयद शाह अताउर रहमान। इनके नाम में क्या है, अताउर रहमान, तो अता, और ये काको नाम के गांव में पैदा हुए थे, तो अता प्लस काको, Ata Kakvi के नाम से ये मशहूर हो गए। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, Ata Kakvi इनके नाम में ही छुपा है इनके जन्म स्थान का नाम।
यानी कि पैदाइश की जगह का नाम। Ata Kakvi मतलब काको में पैदा हुए और इनका रियल नेम भी इनके Ata Kakvi मतलब नाम ही में छुपा है, सैयद शाह अताउर रहमान। तो याद करने की ज़रूरत ही नहीं है, इनके नाम में ही छुपा है हर एक चीज़। Ata Kakvi है मतलब इनका रियल नेम सैयद शाह अताउर रहमान और काकवी मतलब काको गांव में ये पैदा हुए थे। कब पैदा हुए थे? 1904 में। और यहाँ पर एक्स्ट्रा नॉलेज हम लोग क्या गेन कर सकते हैं, 1904 में Ata Kakvi की पैदाइश हुई और 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ। ठीक है, हालांकि बाद में विभाजन 1911 में रद्द हो गया था, लेकिन फिर 1912 में बंगाल का विभाजन हो गया, मतलब बंगाल और बिहार अलग अलग हो गया और 1936 में बिहार से उड़ीसा अलग हो गया। तो वो खैर बात दूसरी है, इतना याद रखिएगा 1904 में Ata Kakvi का जन्म हुआ और 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था ये, और उसके बाद से 1911 में फिर रद्द भी हो गया था विभाजन। चलिए, और फिर दूसरी बार 1912 में विभाजन हुआ बंगाल का। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। तनकीद, तहकीक और शायरी तीनों में माहिर थे Ata Kakvi. तनकीद किसे कहते हैं मैं आप लोगों को बताई भी हूँ, बहुत बार बहुत बार बताई हूँ। तनकीद खरे खोटे की पहचान करना क्या कहलाता है? तनकीद कहलाता है। कोई भी मुसन्निफ़ कुछ भी लिखा है, चाहे वो शेर लिखा हो, कोई अफसाना लिखा हो, नज़्म लिखा हो, मजमून लिखा हो, qatah tarikh लिखा हो, दास्तान लिखा हो, ठीक है, कुछ भी लिखा हो, उसमें क्या सही है, क्या गलत है, उसमें क्या खूबी है, क्या कमी है, क्या विशेषता है, ये लिख कर बयान कर देना ही क्या कहलाता है? तनकीद कहलाता है। तो Ata Kakvi तनकीद निगारी का भी काम किए हैं, मतलब तनकीद भी लिखे हैं, तहकीक यानी कि रिसर्च का भी काम किए हैं, और शायरी भी तो की यही है, ये खैर शेर व शायरी लिखा करते ही थे। इनके तनकीदी किताब का नाम याद रखिएगा, मतलब तनकीद ये लिखते थे तो तनकीदी किताब का नाम तनकीदी मुताले और तकाबली मुताले, ये दो हैं। वैसे Ata Kakvi के बारे में और भी ढेर सारा डिटेल्स और इन्फॉर्मेशन आप लोगों के बुक में दिया गया है, लेकिन देने से क्या फ़ायदा जब Ata Kakvi का फ़ोटो लगाकर, इमेज लगाकर ही सब ढक दिया गया इन्फॉर्मेशन। लेकिन जो भी विजिबल है वो हर एक चीज़ मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और यहीं से आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। जो कुछ भी मैं बोर्ड पर लिखी हूँ, अगर आप लोग इसको याद कर लेते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। जो भी लिखा गया वो हर एक चीज़ याद कर लीजिए, बस इतना ही से पूछता है, इससे एक्स्ट्रा पूछेगा ही नहीं Ata Kakvi के बारे में। ठीक है, तो आगे बढ़िए, यहाँ तक तो हो गया तनकीदी किताबें। तहकीकी मुताला, तहकीकी मज़ामीन, देखिए तहकीकी मुताले ये तनकीदी किताब का नाम है Ata Kakvi का, लेकिन इनका तहकीकी मुताले के नाम से एक तहकीकी मज़ामीन भी है। मज़मून का मतलब होता है निबंध और तहकीक मतलब रिसर्च किया हुआ निबंध, ठीक है ना। तो 1965 में इनका एक तहकीकी मज़ामीन शाये हुआ, प्रकाशित हुआ, जिसका नाम तहकीकी मुताले था। यानी कि इनके तनकीदी किताब का भी नाम तन, तनकीदी मुताले और तहकीकी मज़ामीन का भी नाम तहकीकी मुताले, दोनों का नाम एक ही है। और शेरी तसनीफ़ की बात कर लें, मतलब शेर व शायरी में इन क्या क्या लिखे ये किताब वगैरह, तो दो ही दिखाई दे रहा है आप लोगों के बुक में, एक तो जमाल गज़ल और दूसरा है साक़ी नामा, यही दो है शेरी तसनीफ़ Ata Kakvi द्वारा लिखा गया। ठीक है, मिर्ज़ा अब्दुल कादिर बैदल के नाम पर ये मतलब मिर्ज़ा अब्दुल कादिर बैदल की हयात और ज़िंदगी के बारे में, किस तरह मिर्ज़ा अब्दुल कादिर बैदल अपनी ज़िंदगी को जिए, अपनी ज़िंदगी में लोगों की किस तरह मदद की है, ठीक है। तो इनकी हयात ज़िंदगी और इनकी खिदमात क्या क्या लोगों, किस तरह लोगों की खिदमत की है, इनके बारे में जो है ना Ata Kakvi हैरत ज़ार नाम का किताब लिखे और मिर्ज़ा अब्दुल कादिर के बारे में हर एक चीज़ इसी किताब में बताए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि Ata Kakvi हैरत ज़ार किसके ऊपर लिखे थे, तो ऑप्शन में दिया रहेगा मिर्ज़ा अब्दुल कादिर बैदल। याद रखिएगा, हो सकता है कि पूछ दे, अभी तक तो पूछा नहीं गया है, लेकिन बिहार बोर्ड का कोई भरोसा नहीं है। आगे बढ़ते हैं। Ata Kakvi का एक रिसाला यानी कि पत्रिका भी प्रकाशित हुआ था जिसका नाम था सफ़ीना। इंतकाल लास्ट में इनका हो गया था 8 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को पटना में, ठीक है। ये हो गया Ata Kakvi के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोग के बुक में दिया गया था। याद रखिएगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। अब चलिए, ये जो qatah tarikh है यानी कि Ata Kakvi अपने 34 साल के जवान बेटे जिसकी मौत हो गई रहती है उसके ऊपर जो ये qatah tarikh लिखे हैं, तो इसमें क्या-क्या लिख कर बयान किए हैं, किस तरह के ख्यालात को इजहार किए हैं, इसमें ज़ाहिर कर दिया अपने qatah tarikh में, वो पढ़कर मैं आप लोग को बताती हूँ। gam e Arshad टाइटल है। स्टार्टिंग में लिखे हैं Ata Kakvi कि यह वाक़या है अरशद की मौत से ए दोस्त, खुला दरीचा गम, दर हुआ खुशी का बंद। बोला जा रहा है कि यह वाक़या है, ये घटना है अरशद की मौत से ए दोस्त। ए दोस्त लोगों को बोल रहे हैं, जो भी पढ़ने वाला है, अभी मैं पढ़ रही हूँ तो जो भी पढ़ने वाला है उसको बोल रहे हैं कि ए दोस्त, ये वाक़या, ये, ये यानी कि ये जो घटना है ये मेरे बेटे अरशद की मौत का है। और जब मेरे बेटे अरशद की मौत हुई ना तो गम का दरीचा खुल गया, यानी कि गम का दरवाज़ा हमेशा हमेशा के लिए खुल गया और खुशी का दरवाज़ा हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गया। कौन बोल रहा है? Ata Kakvi कह रहे हैं कि जब मेरे बेटे अरशद की मौत हुई तब हमारे पूरे परिवार में, हमारे घर में, हमारी पूरी ज़िंदगी में हमेशा हमेशा के लिए खुशी का जो दरवाज़ा है वो बंद हो गया और गम का दरवाज़ा खुल गया, क्योंकि 34 साल का मेरा जवान बेटा होकर और उसका इंतकाल हो गया। अभी जवान था, 34 साल की थी उम्र, हुई ना जाने अदा को कौन सी कज़ा को पसंद। यहाँ पर बोला जा रहा है कि अभी मेरा बेटा जवान था, 34 साल की उसकी उम्र थी और पता नहीं उसकी कौन सी अदा मौत को पसंद आ गई और मौत मेरे बेटे को लेकर चली गई। मिसाल शमा जो बज़्म अदब में रोशन था, हुई हवाए अजल से ज़ुबान उसकी बंद, खुला दरीचा कज़ा का तो कर गई परवाज़, थी रूह जिस्म में जैसे कफ़्स में तायर बंद। यहाँ पर बोल रहे हैं Ata Kakvi कि मेरा जो बेटा था अरशद, वो हमारे परिवार का चिराग था, एक ही इकलौता बेटा, मतलब एक शमा, शमा की तरह था, शमा का एक मिसाल था, इस परिवार का, हमारे फैमिली का एक चिराग जो कि रोशन था, चिराग, चिराग की तरह रोशन था, लेकिन मेरे बेटे की ज़ुबान हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गई। जिस तरह एक पिंजड़े के कैद खाने में पक्षी पंछी चिड़िया आप बोल सकते हैं, पक्षी कैद रहती है और जैसे ही कैद खाने मतलब उस पिंजरे का दरवाज़ा खुलता है तो पक्षी परवाज़ कर जाती है। बिल्कुल उसी तरह हमारे बेटे के शरीर के कैद खाने में रूह कैद थी और जैसे ही दरवाज़ा खुला तो रूह हमारे बेटे के शरीर के कैद खाने से परवाज़ कर गई। देखिए कितना खूबसूरत अंदाज में Ata Kakvi लिखे हैं। बोल रहे हैं कि जिस तरह एक पिंजरे के कैद खाने में पक्षी कैद रहती है और जैसे ही दरवाज़ा खुलता है तो वो परवाज़ कर जाती है, उड़ जाती है, बिल्कुल उसी तरह हमारे बेटे के शरीर के कैद खाने में उसकी रूह कैद थी और जिस तरह दरवाज़ा खुलता है तो पक्षी परवाज़ कर जाती है ना, उसी तरह मेरे बेटे के शरीर के कैद खाने से उसकी रूह भी परवाज़ कर गई, उड़ गई। ठीक है, आगे देखिए, किसी की रूह न रियायत न थी, किसी से अनाद व साफगो था, बड़ा अपने वज़े का पाबंद। बोल रहे हैं कि उसकी किसी से रूह न रियायत न थी, मतलब वो किसी से झगड़ा फसाद नहीं करता था, वह साफगो था, बड़ा ही अपने वज़े का पाबंद, साफगो था, सीधा साधा, जो भी कहता था वो करता था, ज़ुबान का पक्का, किसी से झगड़ा फसाद नहीं, बहुत कम बोलता था, ज़रूरत हो जहाँ पर होती थी वहीं पर बोलता था, इतना साफ और सीधा साधा, किसी झग-, किसी से झगड़ा नहीं। ये सारी क्वालिटी अपने बेटे की Ata Kakvi जो है ना बता रहे हैं। ह-, अब देखिए ये चार लाइन फ़ारसी की भी है इसमें, मतलब इसमें इस qatah tarikh में चार लाइन जो है ना Ata Kakvi फ़ारसी की भी डाल दिए हैं। ठीक है, उसको मैं पढ़ती हूँ, आप लोगों को इसका मैं पढ़ूँगी ना तो मतलब समझ में नहीं आएगा, अगर आप लोग को समझ में आता है तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। चलिए मैं पढ़ती हूँ और आप लोग इसका मतलब समझिएगा। ये चार फ़ारसी की लाइन है, फ़ारसी में लिखा हुआ। हयात चिस्त चे मरग अस्त किस नमीदांद, अज़े दियारे फना रूह है औ कुजा बरदंद, कुजा रोम चे कुनम सबर अज कुजा आरम, खबर कुनीद बे अहबाब हाल मा बैनंद। कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताइए, नहीं समझ में आया तो समझिए। यहाँ पर हयात चिस्त चे मरग अस्त किस नमीदांद, इसका मतलब ये हुआ कि मौत क्या है, हयात क्या है, मौत किसे कहते हैं, ये कोई नहीं जानता है। अज़्ज़े दियार फना रूह औ कुजा बरदंद, इस फ़ानी दुनिया में मेरे बेटे की रूह पता नहीं किधर चली गई, कहाँ चली गई, किसी को कुछ भी नहीं पता, मैं खुद नहीं जानता। कुजा रोम चे कुनम सबर अज कुजा आरम, अब मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ, सबर कहाँ से लाऊँ मैं। खबर कुनीद बे अहबाब हाल मा बैनंद, क्या मैं अपने दोस्तों, अपने अहबाब, मतलब अपने रिश्तेदारों, अपने अहबाबों, जितने भी हमारे अपने लोग हैं, क्या उनको खबर करूं कि वो हमें दिलासा दे, हमें तसल्ली दे? मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है कि मैं इस वक्त क्या करूं। यह वह अलम है कि दुश्मन को भी खुदा ना दिखाए, किसी के दिल को ना पहुँचे, खुदा करे ये गुजंद। बोल रहे हैं कि ये ऐसा अलम है, ये ऐसा अलम है कि दुश्मन को भी खुदा ना दिखाए, किसी के दिल पर ना पहुँचे, खुदा करे ये गजंद। और किसी के भी दिल पर मैं दुआ करता हूँ कि किसी के भी दिल पर इस तरह का अजाब ना गुजरे। मतलब इससे बड़ा दुख क्या हो सकता है कि एक बेटे का, उसका जवान बेटा जिसकी 34 साल की उम्र थी, उसका इंतकाल, मौत हो गया हो। इससे बड़ा दुख इस दुनिया में और क्या हो सकता है।
और मैं खुदा से दुआ करता हूँ कि इस तरह का अलम खुदा हमारे दुश्मनों को भी ना दिखाए। ठीक है, रहे जमील व अकील इस जहाँ में कायम के यादगार है मरहूम की यह दो फ़र्जंद। यहाँ पर बोल रहे हैं अता काकवी कि रहे जमील व अकील, जमील और अकील जो है ना अता काकवी के बेटे अरशद काकवी के बेटे हैं। ठीक है, यानी कि अरशद काकवी चौंतीस साल में इनकी मौत हो गई रहती है, तो उनके दो बेटे रहते हैं जमील और अकील, यानी कि अता काकवी के वो पोते हुए ना, नाती पोता में मैं कभी कभी कंफ्यूज हो जाती हूँ, नाती और पोता, नाती ही होंगे, बेटे के बेटे को शायद नाती के। तो अता काकवी के बेटे के दो बेटे थे जमील और अकील। तो वही बोल रहे हैं कि रहे जमील वकील इस जहाँ में कायम के यादगार है मरहूम की ये दो फ़र्जंद, यानी कि मेरे बेटे की ये दो यादगार फ़र्जंद है, यानी कि मेरे बेटे की ये दो निशानी आप बोल सकते हैं, जमील व अकील हैं। और मैं चाहता हूँ कि जमील और अकील इस जहान में कायम रहे मेरे बेटे के साथ, जिस तरह मेरे बेटे के साथ घटना हुई उनके मतलब मेरे बेटे के साथ जिस तरह की घटना हुई वो इनके साथ देखने को ना मिले, इस दुनिया में ये कायम रहे, दायम रहे, पढ़े लिखें और फिर सक्सेस हो जाएं, अपने ज़िंदगी को पूरी ज़िंदगी जिएं। ठीक है, मैं मैं खुदा से दुआ करता हूँ कि मेरे जो नाती या फिर पोते हैं वो इस दुनिया में कायम रहे, दायम रहे, पढ़े लिखे और पूरी ज़िंदगी को जिए, मेरे बेटे के साथ जिस तरह हुआ वो इनके साथ ना हो। ठीक है, अता को फ़िक्र हुई उसके साल रुहलत की, सरे अलम को मिलाकर कहा गम फ़र्जंद। यहाँ पर अता काकवी जो है ना अपने बेटे के साल रुहलत यानी कि किस साल इनके बेटे की मौत हुई वो बताए हैं कि अता को फ़िक्र हुई उसके साल रुहलत की, तो सरे अलम को मिलाकर, सरे अलम में अलम अलिफ यानी कि अलिफ को मिलाकर कहा गम फ़र्जंद। तेरह सौ इक्यासी में प्लस एक सरे अलम मिला दिए यानी कि अलिफ मिला दिए तो तेरह सौ इक्यासी में एक जोड़ दिए तो तेरह सौ बयासी हिजरी, ये हो गया अरशद काकवी की मौत का साल रुहलत, यानी कि साल तेरह सौ बयासी हिजरी में अरशद काकवी का इंतकाल हुआ था। तो ये लास्ट में तेरह सौ बयासी हिजरी लिख दिए हैं। तो ये हो गया आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट और qatah tarikh भी कंप्लीट। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। बस यही था चैप्टर से क्वेश्चन। देखिए इस चैप्टर से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है मैं बता दे रही हूँ। अता काकवी का पैदाइश से पूछ सकता है, पूरा नाम पूछ सकता है, अता काकवी क्या नहीं थे, ऑप्शन तीन में तनकीद, तहकीक और शायरी दे देगा और एक अफसाना निगार दे देगा, तो अता काकवी अफसाना निगार थोड़ो ना थे, तो वो हो जाएगा। ठीक है, या तो यहाँ से पूछ सकता है, मतलब अता काकवी के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया है यहाँ से पूछ सकता है। और ये जो qatah tarikh है ना gam e Arshad, जो मैं आप लोग को हर एक लाइन पढ़कर उसका अर्थ बताई, उसमें से पता है कहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि अरशद अरशद काकवी कितने की मौत कितने साल की उम्र में हो गई, यानी कि अता काकवी के बेटे अरशद काकवी की मौत कितने साल की उम्र में हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा चौंतीस साल, वो टिक कर दीजिएगा। या फिर ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि अरशद काकवी के कितने बेटे थे और उनके नाम बताएं, तो जमील और अकील, यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है, है ना। तो ये जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, जो कि मैं आप लोगों को बता दी। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर बता दीजिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। लेकिन हाँ, उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं वीडियो को तो जितना ज़्यादा हो सके ज़रूर शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझा रही हूँ समझ में आ रहा है तो लाइक तो बनता है, लाइक करके ही जाए। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए शेयर वगैरह कर दिए होंगे आप लोग और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा तब कि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।